हेलो दोस्तों, चलिए आज हम लोग organic reaction trick फिर से पढ़ेंगे और इसमें हम लोग पढ़ेंगे पार्ट नंबर 42। चलिए इसमें पार्ट नंबर 42 आ रहा है, बहुत ही अच्छा रिएक्शन है जो बोर्ड पे लिखा हुआ है। एक बार पढ़िए वो रिएक्शन क्या है। लिखा हुआ है reaction of ethane 1,2-diol with SOCl2। समझ में आया कि नहीं कुछ? लिखा हुआ है रिएक्शन ऑफ ethane 1,2-diol। ये ethane 1,2-diol जो है रिएक्शन करेगा किसके साथ, तो SOCl2 के साथ रिएक्शन करेगा। यही तो बात है। अच्छा सब लोगों को समझना है क्या बात है। इसमें लिखा हुआ ethane 1,2-diol with SOCl2। SOCl2 का नेम है थायोनिल क्लोराइड, थायोनिल क्लोराइड। तो ये सब रिएक्शन कैसे बनेगा चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले बताएंगे ethane 1,2-diol का फॉर्मूला क्या होता है, वो कैसे बनाएंगे उस पर ध्यान दीजिए। यहाँ पर लगा हुआ है इथ, इथ क्या लगा है, इथ लगा है। तो इथ का मतलब होता है दो कार्बन मात्र। इथ का सेंस क्या है, इथ मतलब दो कार्बन। एन लगा है, एन का मतलब सिंगल बॉन्ड होता है, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है। ये बात हो गया। अब यहाँ पर लिखा हुआ है 1,2-diol, यहाँ ध्यान दीजिए 1 2 क्या बताता है, तो वो कार्बन का काउंटिंग है 1 2। तो इस कार्बन को 1 लिखिए, इसको 2 लिख दीजिए। और ये 1 2 क्या है, कार्बन का गिनती है, तो दो गो मात्र कार्बन है, तो इसको 1 लिख दीजिए, इसको 2 लिख दीजिए। और नहीं मन है तो इसको 1 लिख दीजिए, इसको 2 लिख दीजिए। मतलब इसको ऐसे मिटाइए, इसको 1 लिख दीजिए, इसको 2 लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। किसी को भी 1 लिख सकते हैं या किसी को भी 2 लिख सकते हैं, तो आप इससे फ्री रहें। तो चलिए इसको हम 1 लिख दिए, इसको 2 लिख दिए, बात ख़त्म। अब आते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है डाइऑल। देखिए डाई का मतलब होता है दो गो, कई गो, डाई का मतलब दो गो होता है। और ये ऑल का मतलब क्या है, ऑल का मतलब है ओ एच। ओ एच का फंक्शनल, फंक्शनल ग्रुप किसका है, अल्कोहल का। यानी ओ एच क्या है, तो ध्यान दीजिए ओ एच क्या है, तो अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप है, अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप है ओ एच। ओ एच क्या है, तो वो है अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप है बाबू। तो कई गो अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप है, तो दो गो है।
ओ एच कै गो रहेगा, दो गो, डाई रहेगा, ऑल, ऑल माने अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप, यानी डाई ऑल, दो गो ऑल रहेगा, अल्कोहल रहेगा। तो ये दोनों अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप कहाँ रहेगा, तो एक पर रहेगा और दो पर रहेगा। मतलब एक ओ एच एक पर रहेगा और एक ओ एच दो पर रहेगा। इसका सेंस यही है। वन टू का मतलब वन टू और डाई मतलब दो गो, दो गो क्या है तो ओ एच है। तो ये दोनों ओ एच कहाँ जुटेगा, तो एक पर और दो पर जुटेगा। तो एक पर और दो पर जोड़ दिए हैं, बिल्कुल बात सही है। अब सुनिए, इसका बॉन्ड पूरा करेंगे तो कार्बन दो गो बॉन्ड बनाया है, दो गो और हाइड्रोजन आ जाएगा। फिर ये दो गो बॉन्ड बनाया है कार्बन, दो गो और हाइड्रोजन आ जाएगा, तो चार बॉन्ड उसका क्लियर हो जाएगा। तो ethane 1,2-diol यही है बाबू, यही रिएक्शन करेगा थायोनिल क्लोराइड के साथ करेगा, यानी SOCl2 के साथ करेगा रिएक्शन। अब देखिए इसको अब रिएक्शन कराएंगे, मतलब इसको यहाँ से यहाँ पर अब लिखेंगे प्लस SOCl2, इसको हटाते हैं, इसका यूज खत्म है। SOCl2 आएगा, SOCl2 आएगा। इसका नेम क्या है तो सुन लीजिए, थायो, थायोनिल क्लोराइड है, थायोनिल क्लोराइड है इसका नेम। यहाँ पर देखिए ये इसका नेम फिर से लिख देते हैं, ये है ethane 1,2-diol, वहाँ पर लिखा हुआ है ethane, ethane 1,2-diol। इसका जो नेम है वो नेम है ethane 1,2-diol। इसका जो नेम है SOCl2 का वो है थायोनिल क्लोराइड। ये आपस में रिएक्शन करने जा रहा है बाबू। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग बिल्कुल रिएक्शन कराएंगे, भागेंगे नहीं। तो ये वाला जो टर्म है इसको यहाँ पर हम खूब अच्छा से देखिए लिख रहे हैं। देखिए खूब अलग-अलग इसको लिख दिए हैं। ओ एच, ये वाला ओ एच यहाँ है, सी एच टू यहाँ है, फिर सी एच टू यहाँ है, फिर ओ एच कहाँ है, यहाँ है, ओ एच यहाँ है। तो ये वाला ओ एच मेरा यहाँ था, ऊपर था, तो इसको हम यहाँ पर लिख दिए हैं, साइड में लिख दिए हैं। ये वाला ओ एच ऊपर था, यहाँ पर ऊपर है, इसको भी साइड में लिख दिए हैं। आप इसको कहीं भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर हम सजा रहे हैं रिएक्शन कराने के लिए। अब देखिए जो SOCl2 है थायोनिल क्लोराइड के बारे में, यहाँ है SOCl2, ये कैसे टूटता है, तो वो टूटता है क्लोरीन में, फिर SO में, क्लोरीन में। क्लोरीन अलग हो जाएगा, SO अलग हो जाएगा, क्लोरीन अलग हो जाएगा। यानी तीन भाग में यह टूटता है, एक भाग, ये दो भाग और ये तीन भाग। SOCl2 जो है वो तीन भाग में टूटेगा, तीन भाग में ऐसे टूटता है, ठीक है ना। तो SOCl2 इसमें कितना हम लेंगे, तो जितना ऑक्सीजन का मात्रा है उतना ही हमको SOCl2 लेना पड़ेगा। तो देखिए ऑक्सीजन के इसमें मात्रा कई गो है, दो गो ऑक्सीजन का मात्रा है, यानी दो गो ऑक्सीजन है, इसलिए हमको थायोनिल क्लोराइड यानी SOCl2 हमको दो गो लेना पड़ेगा और आमने सामने सजाना पड़ेगा। इसको कैसे सजाएंगे तो ध्यान दीजिए, इसको मात्र हमको ऐसे सजा देना है। ऑक्सीजन के नीचे SO आना चाहिए, इस हाइड्रोजन के नीचे एक क्लोरीन आना चाहिए, इस CH2 के नीचे एक क्लोरीन आना चाहिए। तो दो गो ऑक्सीजन है तो हम दो गो SOCl2 लेंगे, एक ले चुके हैं, एक और यहाँ लिखेंगे। चलिए दोनों का दोनों हम सजा दिए हैं, दो गो ऑक्सीजन था इसीलिए दो गो लिए हैं। तो चलिए ओ एच, ये क्या कहते हैं, आमने सामने मिलाना है। तो चलिए जब आमने सामने मिलाएंगे तो इसको इसे जोड़ देंगे। जब ये दोनों जुटेगा तो क्या बनेगा, ये जब दोनों जुटेगा HCl बनेगा प्लस, ये दोनों जोड़ दिए, H और Cl मिल गया, Cl बन गया। अब देखिए ये भी तो HCl है, तो इसको भी आप जोड़िए, इसको भी जोड़ दीजिएगा तो एक और HCl बन गया। तो यहाँ पर क्या करिएगा, एक और HCl लिखिएगा, लेकिन आप बताइए दोनों सेम है कि नहीं है। जब दोनों सेम है तो इसको मिटा दीजिए, और जब दो गो आया है तो दो से यहाँ पर गुना कर दीजिए, इसी में काम बन जाएगा। टू HCl यहीं पर हो गया। अब देखिए क्या करना है, इस दोनों को हमको जोड़ना है। तो SO और O मिलकर SO2 हो गया, SO और O मिलकर SO2 हो गया। एक और यहाँ है, ध्यान दीजिए यहाँ भी है, तो यहाँ SO सल्फर ऑक्सीजन और ऑक्सीजन मिलकर SO2 एक और बन गया। जब दो दो को बन गया तो आप दो से गुना कर दीजिए, दो गो हो गया, दो गो SO2 हो गया, यहाँ यहाँ है, दो गो HCl हो गया, यहाँ और यहाँ है, दो गो है यहाँ भी। अब सुनिए, ये जो बीच वाला पार्ट बचा है उसको ऐसे जोड़ देंगे, ऐसे जोड़ देना है। CH2 में इस क्लोरीन को जोड़ देंगे, इस CH2 में क्लोरीन को जोड़ देंगे, यानी इसको ऐसा ही जोड़कर हमको लिख देना है। इसको इसमें जोड़ देंगे, इसको इसमें जोड़ देंगे और लिख देंगे वहाँ पर। तो यही था रिएक्शन, ऐसा ही बनेगा। CH2 में क्लोरीन जोड़ देंगे, CH2 में क्लोरीन जोड़ देंगे और वहाँ लिख देंगे। बीच में से नहीं तोड़ना है, ये नहीं टूटेगा। तोड़िएगा तो CH2 का बॉन्ड खाली रह जाएगा, मतलब कार्बन का चार बॉन्ड होता है, तीन ही बॉन्ड हो पाएगा यदि तोड़ते हैं तो। तो तोड़ना नहीं है, यही एक काम है, बस उसको जोड़ कर आप लिख दीजिए। तो ये वाला तो मेरा रिएक्शन कंप्लीट हो गया है।
अपना लिख लीजिएगा क्यों मिटाएंगे। तो चलिए दोस्तों यही था रिएक्शन, आपको अच्छा लगा होगा। इसका जो नेम है सुन लीजिए, हाइड्रोजन क्लोराइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, और इसका नेम हम लिख देते हैं। इसका नेम है इथिलीन, इथिलीन डाइक्लोराइड। इसका नेम क्या है, इथिलीन डाइक्लोराइड है। इसको हटा देते हैं ताकि प्रॉब्लम ना हो। तो यही है reaction. S O C S O two का सल्फर डाइऑक्साइड नेम है, इसका सल्फर डाइऑक्साइड नेम है और ये हाइड्रोजन क्लोराइड है। चलिए दोस्तों आपको बिल्कुल अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि और भी बच्चे पढ़ सकें। चलिए बाय।